नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर और Tarot कार्ड रीडर नीलम। आज हम बात करेंगे singh rashi का 2022 कैसा रहेगा। singh rashi वालों के लिए 2022 में क्या कुछ नया है, क्या कुछ 2022 आपके लिए लेकर आ रहा है, उसके बारे में जानकारी हम हासिल करेंगे कार्ड्स के माध्यम में। टैरो कार्ड्स ऐसी विधा जो आपके भूत, वर्तमान और भविष्य तीनों की स्थितियां बताते हैं। ग्रहों से जुड़े ये कार्ड्स होते हैं और आपके भविष्य में क्या-क्या चीज़ें छुपी हैं कार्ड्स अपने संकेतों द्वारा उसको बताते हैं। और एक अच्छा Tarot कार्ड रीडर वही है जो इस कार्ड्स के संकेतों को समझकर आपके भविष्य के बारे में, आपके वर्तमान के बारे में या भूतकाल में जो आपसे परेशानियां आपके जीवन में रही हैं उसके बारे में जान सके। तो 2022 किस तरह की चीज़ें आपके जीवन में लेकर आ रहा है। 2021 जो बीत गया साल, उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपसे छूट गई होंगी, बहुत सारी ऐसी ख्वाहिशें हैं जो आपकी अधूरी रह गई होंगी। बहुत सारे लोग चाहते होंगे नया मकान, बहुत सारे लोग चाहते होंगे नया लाइफ पार्टनर, लव पार्टनर, और बहुत सारे लोग नई जॉब की तलाश में होंगे। और 2022 में जब हम एंटर करते हैं तो इसी उम्मीद के साथ कि शायद ये नया साल जो है हमारे जीवन में कुछ नई चीज़ें लेकर आए। तो आइए जानते हैं singh rashi वालों के लोग जो हैं वो 2022 में अगर एंटर कर रहे हैं तो उनके जीवन में क्या-क्या नई चीज़ें आने वाली हैं। तो कार्ड से जानते हैं, कार्ड्स हमें बताएं 2022 singh rashi वालों के लिए कैसा रहने वाला है और क्या कुछ नया आपके जीवन में आएगा। तो जिस तरह के कार्ड्स निकल कर आए हैं जी, singh rashi वालों के लिए ये साल काफ़ी उम्दा दिखाई देता है, क्योंकि जितने भी कार्ड्स मैंने निकाले हैं फायर एलिमेंट से रिलेटेड है। ग्रोथ काफ़ी अच्छी रहेगी इस साल। अगर इस साल आपकी पर्सनैलिटी की बात करें तो पर्सनैलिटी में बहुत सारी चेंजेस आएंगे। थोड़ा आपको अपना टेम्परामेंट कम रखना पड़ेगा, थोड़ा अपना जो शॉर्ट टेम्पर नेचर है उसको ओवरकम कीजिए। आपके लाइफ में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो आपके साथ जुड़ना चाहते हैं, आपके साथ रिलेशनशिप अच्छा रखना चाहते हैं। Because due to your temperament, आपका क्योंकि जो गुस्से का मापदंड है वो थोड़ा ज़्यादा रहता है, इस कारण से आपके रिलेशनशिप जो हैं वो ज़्यादा लॉन्ग लास्ट नहीं कर पाते हैं, ज़्यादा समय तक नहीं चल पाते हैं। तो इस साल जो कार्ड संकेत दे रहे हैं, आपके स्वभाव में भी आप देखोगे विनम्रता आनी शुरू होगी और आनी भी चाहिए, जिसके साथ आपके साथ जो रिलेशनशिप में लोग आना चाहते हैं उनके साथ रिलेशनशिप आपके अच्छे रहें और आप अपने जीवन में नए लोगों के साथ जुड़ें जो कि आपके जीवन में तरक्की और प्रगति लेकर आएंगे। बात करें इस साल के फाइनेंस के बारे में, singh rashi वालों के लिए इस साल का जो फाइनेंस रहेगा वो काफ़ी अच्छा रहेगा। अगर कहीं आप विदेश यात्रा से जो अपना कोई सपना रखने रखते हैं या विदेश यात्रा करने की सोच रहे हैं तो वहाँ पर आपका धन खर्च होता दिखाई दे रहा है, क्योंकि उसके लिए कार्ड्स बहुत पॉजिटिव हैं और हो सकता है कि आप कहीं विदेश यात्रा कर भी जाएं और उसमें आपको सक्सेस मिले। अगर बात करें आपके भाई बहनों की, आपके सगे संबंधियों की, पास आस पड़ोसियों की, तो ये साल काफ़ी ज़्यादा उन्नति लेकर आएगा और आपके जीवन में बहुत सारे लोग ऐसे जुड़ेंगे जो आपकी लाइफ में प्रॉस्पेरिटी लेकर आएँ, आपको सहयोग करें। जैसा कि मैंने कार्ड्स के शुरुआत में ही बताया कि इस साल बहुत सारे नए लिंक्स आपके बनेंगे और ये लिंक्स जो हैं आपको बहुत ज़्यादा तरक्की और बहुत ज़्यादा फ़ायदा देने वाले रहेंगे। तो अपने साथ लोगों के को जोड़ना हमेशा जारी रखें, लोगों के से हिचकिचाएं नहीं, उनके साथ संपर्क अपना अच्छा रखें, बेहतर रखें। इस साल पैसे की वेस्टेज थोड़ी ज़्यादा होगी और पैसे की वेस्टेज बहुत अच्छे वे में होगी। हो सकता है कि कोई आप बड़ी इन्वेस्टमेंट कर लें या हो सकता है कि आप अपने साज सज्जा पर या फिर अपने भोग विलास के साधनों पर धन खर्च करें। किसी प्रकार का बड़ा वाहन भी खरीद सकते हैं आप, उसके लिए भी कार्ड्स बहुत अच्छे, बहुत उम्दा नज़र आ रहे हैं। लेकिन ये कार्ड्स जो हैं, जिस तरह के कार्ड्स निकल कर आए हैं, आपकी लव लाइफ में कहीं ना कहीं आपको ठहराव की स्थिति महसूस होगी। साल के शुरुआत में आपको लगेगा कि आपका जो बॉन्ड है अपने पार्टनर के साथ अच्छा नहीं चल रहा है, आप अपने आप को अटका हुआ, उलझा हुआ महसूस करेंगे, विजन्स की कमी रहेगी आपके अंदर अपनी लव लाइफ को लेकर। लेकिन साल के कुछ जब मिड में आप आएंगे तो देखेंगे कि ये जो रिलेशनशिप है, पहले तो आप इसमें शुरुआत में अपने आप को उलझा और अटका महसूस करेंगे, लेकिन धीरे-धीरे आपकी कंपैटिबिलिटी अच्छी बनती जाएगी, कंफर्टेबल होने लग जाएंगे आप जिस भी जिसके साथ भी रिलेशनशिप में होंगे या जिसके साथ भी आप रिलेशनशिप में आना चाहते हैं। आपकी कंपैटिबिलिटी समय के साथ साथ बढ़ती जाएगी और विश्वास का दायरा भी जो है आपका ज़्यादा बढ़ता जाएगा। लेकिन सिर्फ ज़रूरत है पेशेंस के साथ उस व्यक्ति को समय देने की और अपना जो एक्सपेंशन है सोच का उसे ज़्यादा बड़ा रखने की, वाइड रखने की। अब बात करते हैं कि जो लोग इस साल शादी विवाह के वेट में थे और शादी विवाह के लिए सोच रहे हैं, तो इस साल शादी के अवसर बहुत अच्छे बनते दिखाई दे रहे हैं। अच्छा लव लव पार्टनर, अच्छा लाइफ पार्टनर आपके जीवन में आता दिखाई दे रहा है। आपकी शादी एक अच्छे बड़े बिग इवेंट के रूप में होगी और एक अच्छी जगह पर होगी, क्योंकि जिस तरह के कार्ड्स निकल कर आए हैं, कोई बहुत इम्पॉर्टेंट पर्सन आपकी लाइफ में एंटर करेगा जो कि आपका लाइफ पार्टनर बन सकता है। आपके साथ थोड़ा सा विवादपूर्ण घटनाएं भी हो सकती हैं, इसलिए ध्यान रखिए, अपने जीवन में सचेत रहें, बिना बात के किसी के साथ उलझे नहीं, किसी के साथ विवादों में पड़े नहीं, अदर क्योंकि ये सब चीज़ें जो हैं आपको कहीं ना कहीं किसी कोर्ट केस के मसले में या किसी प्रकार के राजनयिक दंड की तरफ ले जा सकती हैं। तो इस चीज़ के प्रति आपको थोड़ा सा सचेत रहना पड़ेगा।
जिस तरह के कार्ड्स निकल कर आए हैं, वीनस बहुत ज़्यादा प्रखर रहेगा इस साल आपका, आप, आपके ऊपर। तो आप अपनी साज सज्जा पर, अपनी खूबसूरती पर, अपनी लव लाइफ पर थोड़ा ज़्यादा ध्यान देंगे, पैशनेट रहेंगे या फिर एक्सपेंसेस जो हैं आपके इस तरफ बढ़ सकते हैं। जैसे कि मैंने बात किया, बात की कि आप इस साल कोई बड़ा वाहन खरीद सकते हैं, इस साल आप अपने भोग विलास के साधनों पर पैसा खर्च कर सकते हैं। तो जो वीनस का कार्ड निकल कर आया है वो इन्हीं चीज़ों पर आपका पैसा खर्च कराएगा और पॉजिटिव वे में करवाएगा, जिससे कि आपके, आपके सुख साधन जो हैं वो बढ़ेंगे। इस साल किसी बहुत ही इम्पॉर्टेंट लेडी का साथ आपको मिलेगा, वो आपके माता के रूप में हो सकती हैं, आपके गुरु के रूप में हो सकती हैं, आपकी बड़ी बहन हो सकती हैं, या फिर कोई एक ऐसी स्ट्रांग पोजीशन वाली लेडी जो आपकी बॉस भी हो सकती हैं, जो आपके जीवन में आपको अच्छे डायरेक्शन में जाने की तरफ मदद करें, आपकी लाइफ में एक स्ट्रांग पिलर बन के खड़ा खड़ी रहें। इस तरह के कार्ड्स निकल कर आए हैं। और अगर ओवरऑल बात करूं तो singh rashi वालों के लिए कार्ड्स बहुत पॉजिटिव, बहुत पॉजिटिव वे में निकल कर आए हैं। लेकिन थोड़ी बहुत चीज़ों का आपको ध्यान में रखना चाहिए जिसके से कि आपकी लाइफ में ये जो साल है थोड़ा सा कोई विवाद लेकर ना आए, किसी प्रकार की परेशानी लीगल मैटर्स में ना आए, उसके लिए थोड़ा सा आपको अलर्ट रहना चाहिए। अगर बात करें इस साल रेमेडी की या किस चीज़ को आपको आपका ध्यान रखना चाहिए, आपको सचेत रहना चाहिए, वो ये है कि इस साल किसी भी प्रकार की आग से जुड़ी घटनाओं से आप थोड़ा दूर रहें। आग से संबंधित छोटी-मोटी घटनाएं या दुर्घटनाएं आपके जीवन में हो सकती हैं, तो थोड़ा सा अलर्ट रहें। अगर किचन वगैरह में काम कर रहे हैं तो थोड़ी सतर्कता ज़रूर बरतें। और बात करते हैं कि इस साल अगर आप गेहूं का दान ज़्यादा से ज़्यादा करते हैं वो आपके लिए काफ़ी गुड लक लेकर आएगा, बेनिफिशियल रहेगा। और इस साल जितने भी लोग आपके साथ जुड़ेंगे वो आपके लाइफ में काफ़ी ज़्यादा प्रोस्पेरिटी लेकर आएंगे। लेकिन इसके साथ साथ आपको ट्रस्ट वर्दी भी रहना पड़ेगा, विश्वसनीय लोगों को अपने साथ जोड़े रखें, रिलेशनशिप खराब ना करें। अगर बात करें उपाय की तो आपको इस साल जो डोनेशन करनी है, जैसे कि मैंने बताया गेहूं की डोनेशन करते रहें, उसके साथ साथ जब भी किसी अच्छे काम के लिए निकलें अपने माता पिता के पाँव हाथ लगा कर निकलें, कबूतरों को दाना डालते रहें, वो अपने घर पे नहीं किसी बाहर जगह पर जाकर डालें, वो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद आपके लिए रहेगा। तो ये था 2022 का राशिफल। singh rashi वालों के लिए किस तरह का ये साल रहेगा इसकी जानकारी हमने दी। धन्यवाद।